Hello friends, Veefix India की यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ये जो वीडियो लेकर आया हूँ उसमें microscope के बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगा। आज के रिपेयरिंग फील्ड में microscope ऐसा टूल है कि उसकी मैक्सिमम रिक्वायरमेंट रहती है, क्योंकि अभी जो पीसीबीज आती है उसमें बहुत ही माइक्रो एसएमडी कंपोनेंट्स रहते हैं, माइक्रो ट्रैक्स रहते हैं, तो उसको सही तरीके से ऑब्जर्व करने के लिए, प्रॉपर रिपेयरिंग करने के लिए microscope अच्छी क्वालिटी का होना बहुत ज़रूरी रहता है। तो हमारे पास microscope की जो रेंज है उसमें से मैं आपको microscope जो है उसका स्पेसिफिकेशन बताना चाहूँगा। ये microscope में 13 मेगापिक्सल का कैमरा है, जिसमें 300x optical zooming वाला है ये microscope, और इसमें X Y and Z axis इसका असेंबली दिया हुआ है, जिससे कि आप microscope को ऐसे रोटेट कर सकते हैं। और इसमें यहाँ पे 10 इंच का स्क्रीन दिया गया है जिसमें आप लाइव व्यू देख सकते हैं। सो, अभी जैसे आप देख रहे हैं कि ये मैंने यहाँ से जूम इसको ऑपरेट कर सकते हैं, तो ये मैंने मिनिमम जूमिंग पे रखा हुआ है इस कैमरा को, जिसमें आपको पाँच इंच का अप्रोक्सली आपको फोकल लेंथ मिलेगा, जिससे आप कि आप पीसीबी के ऊपर लाइव वर्क कर सकते हैं। और यहाँ से इसको जूमिंग बढ़ा सकते हैं जो कि 300x zoom तक जाएगा, और यहाँ से इसको ऑब्जेक्ट के नज़दीक ले जाके फोकस कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी हाई जूमिंग दिखा रहा है। ये एक छोटा सा जो पीएफ है वो भी काफ़ी बड़ा पूरी स्क्रीन में दिखा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रजिस्टर है बहुत ही जूमिंग दिखा रहा है। सो फ्रेंड्स, इसमें जो बारीक ऑब्जर्वेशन करना है वो ये microscope में आप बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। इसमें इल्यूमिनेशन के लिए यहाँ पे रिंग लाइट दी गई है, जिसमें यहाँ पे डिमर है उसका, इससे आप लाइट को डिम या ब्राइट कर सकते हैं। सो ऑब्जेक्ट को अकॉर्डिंगली आप लाइट एडजस्ट कर सकते हैं। और इसका जो एक्स और वाई डायरेक्शन का जो असेंबली है वो आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता है। जैसे यहाँ से हम इसको लूज़ करके इसको एक्स डायरेक्शन में ऐसे लंबा कर सकते हैं, इसको यहाँ से ऐसे रोटेट भी कर सकते हैं, ये असेंबली को ऐसे रोटेट कर सकते हैं। सो पूरी तरह से ये फ्लेक्सिबल असेंबली है जो कि काम करने में बहुत ही आसानी रहती है। अगेन इसको लूज़ करके हम इस प्रकार से सेट कर सकते हैं। ये microscope के द्वारा आप स्क्रीन जो रहती है, पैनल जो रहती है, उसके ट्रैक्स भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। स्क्रीन के जो बॉन्डिंग एरिया के ट्रैक्स रहते हैं वो काफ़ी बारीक होते हैं, जो कि ये microscope में हाई जूमिंग ऑप्टिकल लेंस दिया हुआ है। तो आप इसको भी बहुत बारीकी से ऑब्जर्व कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि ये बॉन्डिंग एरिया के ट्रैक्स दिख रहे हैं, तो आप हर एक ट्रैक्स को ऑब्जर्व कर सकते हैं। यहाँ पे उसके नंबर्स भी दिख रहे हैं, ट्रैक्स के नंबर दिख रहे हैं। तो इस प्रकार से ये बॉन्डिंग प्रोसेस में भी ये microscope जो है वो काफ़ी कंफर्टेबल कंफर्टेबल है। ये एक्स वाई डायरेक्शन में ऐसे मूव भी कर सकता है, जिससे आप इसको कहीं पे भी पैनल के ऊपर कहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हैं।